हेलो एवरीवन, ये हमारी बुक है BEGC-134 reading the novel. इसमें हम ब्लॉक नंबर 2 कर रहे हैं, जो कि हमारा किस नाम से है, the Awakening नाम से है। ये नोवेल है और इसको कैटे चोपिन जी ने लिखा है। आज हम इसका चैप्टर नंबर 6 देखेंगे और हम इस चैप्टर में से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है या जिसके आने के चांस हैं, हम सिर्फ वही क्वेश्चन आंसर कर, क्वेश्चन आंसर करेंगे। हमारे चैप्टर ये है यूनिट नंबर 6 और इसका ये फर्स्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है, what is your understanding of Creole culture? क्या आप कैरोल कल्चर से आप क्या समझते हो? इससे पहले वाली जो वीडियो थी उसमें भी हमने थोड़ा बहुत जाना था कैरोल बैकग्राउंड के बारे में कि क्या था कैरोल बैकग्राउंड। अब तो अब हम उसको थोड़ा अच्छे से समझ लेते हैं। A definition of Creole from the earliest history in New Orleans. मतलब न्यू और यदि हम न्यू ऑरलियंस की बात करते हैं तो वहाँ पे कैरोल की हिस्ट्री क्या थी। A child born in the a child born in the colony as opposed to France and Spain. मतलब एक बच्चा ऐसा जो जन्म लेता है एक कॉलोनी में और जो अपोज करता है, मतलब जो खिलाफ रहता है फ्रांस के और स्पेन के, ये था Creole. Later, later the term was also used for enslaved black who were born in Louisiana. मतलब कि उसके बाद जो ये टर्म थी कैरोल टर्म, इसको यूज़ किया गया जो गुलाम ब्लैक काले थे, मतलब जो वहाँ पे इंस्लेव्ड ब्लैक्स थे उनके लिए यूज़ किया गया जो बोर्न हुए थे ल्यूसिनिया में, as opposed to those born in West Africa and transported from there. और जो, जो यहाँ पे जो पैदा हुए थे, जो जिन्होंने यहाँ पे बोर्न किया था, वो अपोज कर रहे थे ऐसे इंसानों का जो वेस्ट अफ्रीका में पैदा हुए थे और यहाँ से वो चले गए थे कहीं। इंस्लेव्ड ब्लैक वो वर नेटिव बॉर्न, मतलब जो कि वहाँ के नेटिव बॉर्न थे जो भी peoples also began to be referred to as Creole, उनको ही कैरोल माना गया। To distinguish them from new African arrivals, बजाय कि जो न्यू वहाँ पे अफ्रीका, अफ्रीका में आए थे उनके बजाय जो कैरोल जो वहाँ पे जो वहाँ के नेटिव्स बॉर्न थे उन्हीं को वहाँ पे कैरोल माना गया। Over time the black Creoles and African arrivals created a French and West African hybrid language.
मतलब ब्लैक कैरोल्स थे उन्होंने और अफ्रीकन अराइवल्स जो थे उन्होंने मिल के एक French and West African hybrid language बनाई और उसको इकट्ठा क्या कहा गया? कैरोल फ्रेंच और लुसियाना कैरोल फ्रेंच। मतलब ये दो नाम दिए गए, कैरोल फ्रेंच और Louisiana Creole French. It is still spoken today in central Louisiana. मतलब जो ये लैंग्वेज है कैरोल फ्रेंच फ्रेंच जो लैंग्वेज है इसको अभी भी बोला जाता है सेंट्रल लुसियाना में। As a group the mixed race Creoles rapidly begin to acquire education, skills, businesses and property. मतलब जो कैरोल्स थे उन्होंने स्टार्ट कर दिया था सीखना, एजुकेशन कैसे सीखे, स्किल कैसे सीखे, बिजनेस कैसे सीखें एंड प्रॉपर्टी कैसे सीखें, उन्होंने स्टार्ट कर दी थी ये चीज़। While the Creole society of New Orleans has history, historically received much attention, the Cane River area had its own strong Creole culture. तब जब जो, जो, जो ये प्लेस था न्यू ऑरलियंस, जो वहाँ की, जो वहाँ मतलब वहाँ की उन्होंने अपनी हिस्ट्री को रिसीव किया और उन्होंने तो उस टाइम पे क्या हुआ, जो वहाँ की केन रिवर थी उसने एक बहुत ही अच्छा कैरोल कल्चर ले लिया था या उसका बहुत अच्छा कल्चर बन गया था। ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन है जो इम्पोर्टेंट है। सेकंड, इसमें दो क्वेश्चन और बनेंगे, एक तो बायोग्राफिकल अप्रोच बनेगा और थर्ड इज साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव क्या होते हैं। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन बनेंगे। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं biographical approach. Biographical approach to novel means reading a novel by using our knowledge of writer life, family background. मतलब क्या होती है बायोग्राफिकल अप्रोच एक नोवेल, नो, नोवेल के मीन्स में कि रीड, रीड, रीड करते हैं नोवेल को बाय यूजिंग अपनी नॉलेज को यूज़ करते हुए ऑफ राइटर लाइफ के बारे में और फैमिली के बैकग्राउंड के बारे में। These influences and beliefs, ideas and prejudice of the writer provides us with a context in the same manner as the knowledge of society, culture, politics of the time to do. मतलब कि ये इन्फ्लुएंस करता है कि, कि हमारे पास आइडिया आए हैं ऐसे कि हमारे पास ऐसे ऐसे आइडिया हों, आइडिया हों हमारे पास जिसकी मदद से हम अपनी सोसाइटी में मतलब हम, हमको अपना नॉलेज हो जाए, हमको हम, हमारे अंदर एक अच्छा मैनर हो जाए कि हम अपने कल्चर को जान सके, अपन अपनी मतलब हम अपनी सोसाइटी को जान सके, हम अपनी पॉलिटिक्स को जान सकें। Thus biographical approach provides us with an insight which gives a better understanding of the novel. तो जो बायोग्राफिकल अप्रोच होती है वो प्रोवाइड करती है, हम, हमें एक ऐसी इंसाइट देती है जिससे हम अच्छे से जान सकते हैं नोवेल को।
नेक्स्ट थर्ड क्या है? साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव क्या होंगे? Psychological novel work of fiction in which the thoughts, feelings and motivations of the character are of equal or greater interest than is the external action of the narrative. तो जो साइकोलॉजिकल नॉवल होती है वो एक वर्क ऑफ फिक्शन है जिसमें थॉट्स, फीलिंग एंड मोटिवेशन लेते हैं कैरेक्टर के, वो इक्वल होते हैं या ग्रेटर भी हो सकते हैं interest than is external action of the narrative, narrative के एक्शन से। Psychological fiction is a literary genre that emphasizes interior characterization as well as the motives, circumstances and internal actions. तब जो हमारी साइकोलॉजिकल फिक्शन है ये एक लिटरेरी जर्न है जो फोकस करते हैं किस पे, कैरेक्टराइजेशन पे, मोटिव्स पे, सर्कमस्टांसेस पे और और एक्शंस पे। तो ये हमारे इस चैप्टर से रिलेटेड हमारे थ्री क्वेश्चन थे जो कि इम्पोर्टेंट हैं। इनमें से आपका एक क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेगा एग्जाम में। कैरोल कल्चर इम्पोर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आ सकता है पेपर में। तो ये था हमारा चैप्टर नंबर सिक्स जो हमने किया, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन ये था कि कैरोल कल्चर होता क्या है, मैंने आपको ये बताया है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन था बायोग्राफिकल अप्रोच क्या होता है। थर्ड था साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव क्या होंगे या क्या कहते हैं नॉवल में इनको, तो मैंने आपको ये अच्छे से बता दिया है। तो ये था हमारा चैप्टर नंबर सिक्स जो कंप्लीट हो गया है। Thank you everyone.